दाखिल खारिज में अब अधिकारी नहीं करेंगे मनमानी। दाखिल खारिज को रिजेक्ट करने से पहले करना पड़ेगा ये काम। नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं आत्मजा आपके साथ। देखिए, सरकार के द्वारा दाखिल खारिज का काम कराया जा रहा है, लेकिन इसमें लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कई बार तो ऐसा देखने को मिल रहा था कि अंचल अधिकारी द्वारा मनमानी करके दाखिल खारिज के आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाता है, जिससे कि आम लोगों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जी अब अधिकारियों को और जवाबदेह बनाया गया है। सरकारी जमीन की गलत जमाबंदी करने वाले विभाग के सेवानिवृत्त पदाधिकारी और कर्मचारियों के विरुद्ध भी कार्रवाई की जानी है। इसको लेकर एडिशनल कलेक्टर सुभाष चंद्र मंडल ने बताया कि विभाग के अपर सचिव ने ऐसे अधिकारियों और कर्मचारियों की पहचान करके प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दिया है। ऐसे दोषी अधिकारियों को भी पहचान करने का निर्देश दिया गया है जिनके विरुद्ध गलत जमाबंदी करने को लेकर जांच चल रही है। सिर्फ सरकारी नहीं बल्कि रैयती जमीन की भी गलत जमाबंदी करने वालों के विरोध में कार्रवाई की जानी है। इसको लेकर सभी एडिशनल कलेक्टर को इस संबंध में अब तक किए गए कार्रवाई का विवरण विभागीय पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश दिया गया। इसके अलावा सभी अंचल का नियमित रूप से भी निरीक्षण करने का आदेश दिया गया है। बता दें कि ऐसे कई मामले सामने आ रहे थे जिसमें अंचल अधिकारियों के स्तर से दाखिल खारिज के आवेदन का निष्पादन कम और उसे रद्द ज्यादा किया जा रहा है। इसको लेकर अपर सचिव ने निर्देश दिया है कि दाखिल खारिज के आवेदन को एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट करने से पहले अंचल अधिकारी को कम से कम सौ अंकों का रिमार्क जरूर देना होगा। इसके अलावा अतिक्रमण के लंबित मामलों को चार श्रेणी में बांटने का निर्देश दिया गया है। छह माह से अधिक, एक वर्ष और दो वर्ष अथवा उससे अधिक दिनों तक लंबित मामलों की सूची बनाने का भी निर्देश मिला है। सबसे पुराने मामलों का निष्पादन सबसे पहले करने का ऑर्डर विभाग की तरफ से दिया गया है। तो ऐसे में कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस तरह की समस्याएं फेस करनी पड़ रही है। लोग जो दाखिल खारिज करवाना तो चाहते हैं, लेकिन उनके जो अंचलाधिकारी हैं वह या तो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस में आके या किसी के दबाव में आके या फिर पैसों के लिए मामले का निष्पादन जल्दी नहीं करते हैं और दाखिल खारिज के जो दस्तावेज होते हैं उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब इसको लेकर विभाग ने कार्रवाई करने की बात कही है, एफआईआर दर्ज करने की बात कही है। ऐसे लोगों पर अब कार्रवाई की जाएगी। तो अगर आपके साथ भी ऐसी घटनाएं हो रही हैं तो आप जाकर इसकी शिकायत एडिशनल कलेक्टर को कर सकते हैं और इससे निजात पा सकते हैं।
और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि इस तरह की समस्याएं लोगों को और फेस ना करनी पड़े और उनका भी mutation का काम आसानी से पूरा हो जाए। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। इस mutation से जुड़ी आगे की जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए देखते रहें Capital TV Bihar. धन्यवाद।